परिचय वा, कितना रंगीन है, ये क्या है मा, ये ही खनिज है, छात्रो, समोजी प्रिथ्वी, विभिन प्रकार के शैलों और खनिजों से बनी है, इनके बारे में इस अध्याय, शैल और खनिज में और जानने के लिए हमारे साथ आईए, आउ सीखें, शैलों के बारे में बताना, शैलों के तीन प्रकार, आगने, अफसादी और कायांतरित शैल के बारे में बताना, खनिज के बारे में बताना, खनिज के उधारन बताना, खनिज और शैलों का उप्योग बताना, शेल हमारे चारों तरफ हैं, आपके आंगन में, गली में, सड़क पर, जहां आप देखेंगे, वहां शेल देख सकते हैं, पैंसिल की नोग, चाक और इंट, सभी शेल हैं, प्रित्वी के वाहे पटल के पदार्थ से बना हुआ, कोई भी प्राकृतिक द्रविमान शेल कहलाता है, क्या आप जानते हैं, कि रेत और कीचड भी शेल का प्रकार होते हैं, शेल विभिन आकार और रंग का होता है, वह प्रक्रिया जो शेल को छोटे टुकडों में तोड़ होती है, उसे अब क्षायन कहते हैं, शेल के प्रकार, हम जानते हैं, कि प्रित्वी का वाहे पटल विभिन प्रकार के शेल से बना होता है, तीन मुख्य प्रकार हैं, आगने शेल, अफसादी शेल और कायांतरित शेल, आईए, इनके बारे में विस्तार से अध्यान करें, आगने शेल, आगने यानी आग से बना हुआ, जब जॉला मुखी फूटता है, तो यह तरल शेल को भूतल से उपर उठा देता है, जब यह तरल शेल प्रित्वी के भीतर रहता है, तो इसे मैगमा कहते हैं, यह मैगमा ठंडा होता है और ठोस बन जाता है, इस तरह से निरमित शेल को आगने शेल कहते हैं, इसलिए इन्हे प्रात्मिक शेल कहा जाता है, ग्रेनाइट आगने शेल का एक उदारण है अफसादी शेल दूसरे प्रकार के शेल अफसादी शेल हैं इन्हें उपवेशित शेल भी कहते हैं शेल लुड़कते, दरकते और एक दूसरे से टकराते हैं इससे वो छोटे टुकडों में तूट जाते हैं इन छोटे टुकडों को अफसाद कहते हैं अफसाद हवा, पानी, इत्यादी द्वारा, वहित और स्थापित किये जाते हैं ये शिथिल अफसाद संपीडित और कठोरी कृत होकर शेल की परत बनाते हैं इस प्रकार के शेल अफसादी शेल कहे जाते हैं कायांतरित शेल तीसरे प्रकार का शेल प्रथम दो प्रकार के शेल से बनता है ये कायांतरित या परिवर्तित शेल है उदारन सरूप चिकनी मिट्टी स्लेट में परिवर्तित हो जाती है और चूना पत्थर संगे मर्मर में परिवर्तित हो जाता है शेल का प्रयोग शेल हमारे लिए बहुत उप्योगी है शेल पिठ्थू, स्टापू, इत्यादी खेलों में प्रयोग होता है कठोर शेल का प्रयोग सड़क, मकान और इमारत बनाने में होता है शेल का प्रयोग बेसपॉल, बल्ला, वाशिंग मशीन, वीडियो गेम, हवाई जहास, कार, आभूशन इत्यादी में होता है खानिज बच्चो, हम शेल के बारे में जान चुके है सभी शेल खनिजों से बनते है आप चकित हैं कि खनिज क्या है आईए जाने चौकलेट और कुकीज की शेल के रूप में कल्पना करें कुकीज आटा, मक्खन, चीनी और चौकलेट से बनता है कुकीज शेल सद्रिश है और आटा, मक्षन, चीनी और चौकलेट खनिज सद्रिश की तरह है अता खनिज प्राकृतिक रूप से निकलने वाले पदार्थ हैं जिससे शेल बनते हैं दुनिया में करीब 3,000 खनिज हैं जिनमें हीरा सबसे कठोर खनिज है क्वार्ज और कैल्सियेट खनिज के सबसे प्रचलित उधारण हैं खनिज के उधारण खनिज मनिश्य जाती के लिए अत्यदिक महतपून हैं कुछ खनिजों का प्रयोग इंधन के रूप में होता है उधारण स्वरूप, कोईला, ताक्रितिक गैस और पेट्रोलियम कुछ का प्रयोग लोहा, तांबा उध्योग, अल्यूमीनियम, प्लेटिनम अत्यादी उध्योग में होता है खनिज जैसे की सोना, लिथियम का प्रयोग दवाई में होता है नाइट्रोजन, फासफोरस और पोटेशियम का खाद में प्रयोग होता है सोना, चांदी और हीरे का प्रयोग अभूशनों में होता है खनिज के प्रयोग खनिज हमारे जीवन में महतपून भूमी का निभाते हैं आईए इनमे से कुछ की चर्चा करें खनिज का प्रयोग सिमेंड के उत्पादन में होता है इसका प्रयोग शीशा, इलेक्ट्रिक सामान और द्रिष्टी लेंसों में होता है इनका प्रयोग खादों, दवाईयों, सिक्कों और आभूशणों में भी होता है हमने क्या चर्चा की? प्रिथ्वी के वाहे पडल के पदार्थ से बना हुआ कोई भी प्राकृतिक द्रव्यमान शेल कहलाता है शेल के तीन मुख्य प्रकार हैं, आगने शेल, अफसादी शेल और कायांतरित शेल ग्रेनाइट आगने शेल का उधारन है, चूना पत्थर और बालू पत्थर अफसादी शेल के उधारन है, जबकि संगे मर्मर कायांतरित शेल का उधारन है खनीज प्राकृतिक रूप से निकलने वाले पदार्थ हैं, जिससे शैल बनते हैं क्वार्ज और केल्सियेट खनीज के सबसे प्रचलित उधारण है शैल और खनीज का हमारे जीवन में अत्यधिक उप्योग होता है